अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Assam Krishi TV channel पर आप सभी का मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। तो दोस्तों आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करूंगा। एक्चुअली काफी दिनों से काफी सारे लोग मुझे इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर, यूट्यूब पर तो है ही, कमेंट करके क्वेश्चन करेंगे सर हम अपने Rabbit के बच्चों को कहाँ बेचें, क्योंकि हमारे पास ढेर सारा khargosh ke bacche हो चुका है। तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने Rabbit के बच्चे को कहाँ कैसे सेल करेंगे। कुछ ट्रिक्स बताने वाला हूँ ताकि आप अपने Rabbit के बच्चे को बहुत ही आसानी से सेल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहता हूँ। आप इसको एक रिक्वेस्ट समझ सकते हैं। अगर आप Rabbit के ब्रीडिंग के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, कोई नॉलेज आपको नहीं है, आप जहां रहते हैं अगर वहां पर khargosh ज्यादा सेल नहीं होते हैं, khargosh ke bacche को लोग नहीं खरीदते हैं, तो स्टॉप ब्रीडिंग, Rabbit का ब्रीडिंग मत कीजिए, क्योंकि बहुत सारे Rabbit को पालना ये मुश्किल का काम होते हैं। साफ सफाई करना, ग्रास फूड्स अरेंज करना ये काफी टफ हो जाते हैं। जो लोग फार्मिंग करते हैं उन लोगों का बात अलग है, क्योंकि वो लोग क्या करते हैं, प्लानिंग करके ट्रेनिंग लेके khargosh का फार्मिंग करते हैं। उनके पास जमीन होते हैं फार्मिंग करने के लिए, ग्रास उगाने के लिए उनके पास जमीन होते हैं। सो फार्मर के साथ खुद को कंपेयर मत कीजिए। दोस्तों जिन लोगों को Rabbit की ब्रीडिंग के बारे में कोई नॉलेज नहीं है उनके साथ एक्चुअली क्या होता है, उनका Rabbit अनवांटेड प्रेग्नेंट हो जाते हैं और उन बंदे के पास दो तीन महीने के अंदर ही ढेर सारा khargosh हो जाते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है Rabbit हर महीने बच्चे जन्म दे सकते हैं। और एक बात आप सुन के शॉक्ड हो सकते हैं, Rabbit एक ही महीने में दो प्रेगनेंसी एक्सेप्ट कर सकती है। तो आप आते हैं मेन मुद्दे पर, Rabbit के बच्चों को कहाँ कैसे सेल करें। दोस्तों आप अपने Rabbit के बच्चे को लोकल मार्केट में सेल कर सकते हैं। आपके आसपास जो बड़े मार्केट है, हफ्ते में एक दिन बड़ा बाजार बैठते हैं, तो वहां पर आप अपने Rabbit के बच्चे को सेल कर सकते हैं। अगर वहां पर भी आप सेल नहीं कर सकते हैं तो आपके होम टाउन में जो पेट शॉप है वहां पर आप सेल कर सकते हैं। इसमें आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा, जो पेट शॉप है उनके साथ कांटेक्ट करना पड़ेगा। तो आप सभी को पता है पेट शॉप पर वेराइटीज एनिमल्स रहते हैं, तो वो लोग जरूर Rabbit खरीदेंगे। अगर मैं असम के बारे में बात करता हूँ तो असम में इतना ज्यादा Rabbit प्रोडक्शन, Rabbit फार्मिंग नहीं है। तो गुवाहाटी में जितना भी पेट शॉप है वो कलकत्ता से Rabbit, गिनी पिग सब कुछ लाते हैं। दोस्तों नेक्स्ट हम सोशल प्लेटफॉर्म का सहारा लेंगे। तो दोस्तों आप मेरा वीडियोस को मोबाइल पर ही देख रहे हैं, यानी कि आपके फोन में व्हाट्सएप है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, है ना। व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम इस तरह का सोशल प्लेटफॉर्म पर आप पोस्ट करके Rabbit के बच्चों को सेल कर सकते हैं। आप कुछ बेबी बनीज का पिक्चर लीजिए और वो फेसबुक पर Rabbit फॉर सेल ये लिख के पोस्ट कीजिए, आपको कस्टमर जरूर मिलेगा। दोस्तों एक बात बताता हूँ, इंडिया में ऐसा बहुत सारा जगह है जहां पर Rabbit मिलता नहीं है। दोस्तों Rabbit को देख के 99% लोग इंप्रेस्ड हो जाते हैं, खरीदने का मन करते हैं और क्या प्राइस है वो भी जानना चाहते हैं। तो जब आप Rabbit के बच्चे का पोस्ट इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर सेंड करेंगे तो जो लोग Rabbit खरीदना चाहते हैं वो लोग आपको कांटेक्ट करेगा, आपसे खरीदना चाहेगा। पॉसिबल होते हैं आप एक यूट्यूब चैनल खोलकर वहां पर भी वीडियो अपलोड कर सकते हैं कि Rabbit फॉर सेल, आपका एड्रेस भी वहां पर पोस्ट कर सकते हैं। दोस्तों एक वेबसाइट है जिसका नाम है जस्ट डायल, वहां पर आप एक स्टोर बनाकर दुकान खोलकर वहां पर भी Rabbit के बच्चे को सेल कर सकते हैं। तो जो भी मैं आपको ट्रिक्स बताया वो सारा का सारा ट्रिक्स मैं फॉलो करता हूँ।
आप भी कीजिए, आपको दिन में करीब 100 कॉल मिलेगा सिर्फ और सिर्फ Rabbit के बच्चों को खरीदने के लिए। दोस्तों वीडियो के एंड में मैं यही बताना चाहता हूँ, अगर आपके गांव में आप जहाँ पर रहते हैं अगर वहाँ पर सेल नहीं होते हैं तो मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप Rabbit को ब्रीडिंग मत कीजिए, क्योंकि बहुत सारे Rabbit जब होते हैं उनको रखने के लिए बहुत ही प्रॉब्लम होते हैं, क्योंकि आप दो Rabbit एक साथ नहीं रख सकते हैं, दो मेल एक साथ नहीं रख सकते हैं, वो झगड़ा करेगा, कभी कभार फीमेल भी आपस में लड़ती है, तो रखने में साफ सफाई करने में काफी दिक्कत होते हैं। तो अगर आप पेट लवर है तो एक या दो खरगोश पालिए, ब्रीडिंग मत कीजिए और ढेर सारा खरगोश मत तैयार कीजिए।
आप अपने मेल फीमेल को न्यूटर और स्पे करवा सकते हैं। ये करवाने से Rabbit ब्रीडिंग करेगा बट बच्चे नहीं देगा।
तो यही था एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। तो मिलते हैं हम दूसरे को इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप लोग खुश रहे, मस्त रहे, चैनल से जुड़े रहे। खुदा हाफिज।